प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आज ऑनलाइन कक्षाओं के अंतर्गत हम रस सूत्र की व्याख्या के साथ रस सूत्र के व्याख्याकारों के बारे में बात करेंगे। पूर्व में हमने रस के जो अवयव है उनके बारे में चर्चा की थी। भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र में जो रस सूत्र दिया है वह है विभाव अनुभाव व्यभिचारी संयोगात रस निष्पत्ति। अर्थात विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। भरत मुनि ने रस की परिभाषा नहीं दी, अपितु रस निष्पत्ति की प्रक्रिया का उल्लेख किया है। और भरत मुनि ने ही सबसे पहले रस के स्वरूप पर विचार किया है और कहा है रस क्या पदार्थ है। फिर स्वयं ही इस प्रश्न का उत्तर देते हुए वे कहते हैं कि रस में आस्वाद प्रदान करने के गुण होते हैं, इसलिए वह रस कहा जाता है। रस किसी काव्य या नाटक के श्रवण या दर्शन से जो आनंद की अनुभूति होती है उसे हम रस कहते हैं। भरत मुनि का मत यह है कि जिस प्रकार अनेक प्रकार के व्यंजनों, औषधियों एवं द्रव्य पदार्थों के मिश्रण से भोज्य रस की निष्पत्ति होती है, उसी प्रकार नाना प्रकार के भावों के संयोग से स्थायी भाव भी नाट्य रस को प्राप्त हो जाते हैं। अब जो हमारे रस की जो प्रमुख बातें उभर कर के आती है वो भरत मुनि के अनुसार रस आस्वाद्य होता है, आस्वाद नहीं। रस अपने में कोई अनुभूति नहीं विषय है। स्थायी भाव ही विभाव आदि के संयोग से रस रूप में परिणत होते हैं। रस का मूल आधार स्थायी भाव है जो रस नहीं है, किंतु यही विभाव आदि के संयोग से रस रूप में बदल जाता है। सहृदय रस का आस्वाद हर्ष आदि के रूप में करता है और भरत मुनि ने रस की व्याख्या विषयगत रूप में करते हैं, विषयगत रूप में वे नहीं करते हैं। अब भरत मुनि ने जो रस सूत्र दिया है जिसमें संयोग और निष्पत्ति शब्द की व्याख्या आवश्यक है। और इस रस सूत्र के प्रमुख व्याख्याकार के रूप में चार आचार्य माने जाते हैं। भट्ट लोल्लट, आचार्य शंकुक, भट्ट नायक और आचार्य अभिनव गुप्त। पहले हम करते, बात करते हैं भट्ट लोल्लट का उत्पत्तिवाद। रस सूत्र के प्रथम व्याख्याकार आचार्य भट्ट लोल्लट है। इन्होंने इस उत्पत्तिवाद के को उपचयवाद और आरोपवाद नाम से भी जाना है। भट्ट लोल्लट के अनुसार रस की उत्पत्ति होती है। उत्पत्ति के लिए कारण, कार्य, सहकारी कारण से उत्पत्ति संभव होती है। स्थायी भाव ही परिपक्वता को प्राप्त होकर रस कहलाते हैं। विभाव, अनुभाव एवं संचारी भावों के संयोग से स्थायी भाव परिपक्व होकर रस कहलाते हैं और रस की निष्पत्ति होती है। रस अनुकार्य में होता है, अर्थात रस मूलतः अनुकार्य राम आदि मूल पात्रों में रहता है, पर दर्शक अभिनेताओं पर राम आदि का आरोप कर लेता है, अतः अभिनेता में भी गौण रूप में रस रहता है। इसी कारण लोल्लट के मत को आरोपवाद भी कहा जाता है। भट्ट लोल्लट के अनुसार निष्पत्ति का अर्थ उत्पत्ति है। तो रस निष्पत्ति में वे सहृदय का कहीं पर भी उल्लेख नहीं कर। वास्तविकता तो यह है कि उन्होंने सहृदय का उल्लेख तो नहीं किया, किंतु उनका अभिप्राय यही था कि सहृदय ही राम आदि का अभिनय करने वाले पात्रों में मूल पात्रों का आरोप करता है और फिर भी इसी आरोपित पात्र में रस की प्रतीति करता हुआ वह स्वयं भी रस की अनुभूति करता है। दूसरा जो मत है वह है शंकुक का अनुमितिवाद। रस सूत्र के दूसरे व्याख्याकार आचार्य शंकुक है। उन्होंने रस सूत्र की व्याख्या अनुमान प्रमाण के आधार पर की है। शंकुक के मतानुसार सहृदय नट पर राम आदि पात्रों का आरोप नहीं करता, अपितु अनुमान कर लेता है, इसलिए उनका मत अनुमितिवाद कहा जाता है। न्याय शास्त्र के अनुसार प्रतीति चार प्रकार की मानी जाती है। राम को राम समझना ये सम्यक प्रतीति है। राम है अथवा राम नहीं है ये संशयात्मक प्रतीति है। राम को कुछ अन्य समझ लेना ये मिथ्या प्रतीति है और राम जैसा है ये सादृश्य प्रतीति है।
चित्र तुरंग ज्ञान इन चारों प्रतीतियों से भिन्न है। चित्र में बने घोड़े को देखकर ये कहना कि ये घोड़ा है, चित्र तुरंग ज्ञान कहलाता है। इसी के आधार पर दर्शक अभिनेता पर राम की प्रतीति कर लेता है। नट की अभिनय कुशलता के कारण इसी अनुमान किए गए पात्र में रति आदि भावों का भी अनुमान कर लेता है। इस विलक्षण अनुमान को कला प्रतीति कहा जा सकता है। शंकुक का मत है कि रस निष्पत्ति की समूची प्रक्रिया अनुकरण पर आधारित है। नट नटी वास्तविक राम सीता के विभाव अनुभाव का अनुसरण करते हैं और ये विभाव आदि वे ही हैं जिनका वर्णन कवि करता है। अनुभावों का अनुकरण शिक्षा, अभिनय कुशलता के बल पर होता है। शंकुक के अनुसार संयोग का अर्थ है अनुमान और निष्पत्ति का अर्थ है अनुमिति। इस तरह विद्वानों ने इनके मत की आलोचना करते हुए ये भी कहा है कि अनुमान बुद्धि का विषय है और रस भावना से जुड़ा हुआ विषय। इन दोनों की सम्मति आपस में नहीं बैठ सकती। भावों का अनुकरण नहीं किया जा सकता तथा रस का अनुमान भी असंगति प्रतीत होता है। इस तरीके से शंकुक के ने अनुमितिवाद के का सिद्धांत दिया। फिर है भट्ट नायक का भुक्तिवाद। रस सूत्र के तीसरे व्याख्याकार आचार्य भट्टनायक है। उनका सिद्धांत भुक्तिवाद कहलाता है। उनके अनुसार न तो रस की उत्पत्ति होती है और न ही रस की अनुमिति होती है, बल्कि रस की भुक्ति होती है। रस निष्पत्ति में भट्टनायक का सबसे बड़ा योगदान साधारणीकरण का सिद्धांत है। भट्टनायक ने जो भट्टनायक का योगदान जो रस का साधारणीकरण है, उस साधारणीकरण में भट्टनायक का सबसे बड़ा योगदान है। और उन्होंने भट्टनायक ने जो अपनी मान्यताएँ रखी है, अनुसार भट्टनायक के भुक्तिवाद का मूल आधार सांख्य दर्शन है। सांख्य दर्शन में प्रकृति को त्रिगुणात्मक माना है और सत, रज एवं तम से युक्त माना है। सत में प्रीति, रज में अप्रीति तथा तम में विषाद की स्थिति होती है। भट्टनायक के अनुसार रस निष्पत्ति का अर्थ है भुक्ति तथा संयोग का अर्थ है भोज्य भोजक संबंध। भावत्व व्यापार से काव्य में वर्णित विभाव आदि किसी व्यक्ति विशेष के विभाव न रहकर सर्वसाधारण के विभाव आदि बन जाते हैं। इसी प्रक्रिया को साधारणीकरण माना गया है। साधारणीकरण होते ही सामाजिक के सत्व गुण का उद्रेक हो जाता है तथा रजोगुण एवं तमोगुण का शमन हो जाता है। भावकत्व के उपरांत भोजकत्व व्यापार प्रारंभ होता है, जिसमें सहृदय अपने ही साधारणीकृत स्थायी भाव का रस रूप में भोग करता है। भट्टनायक ये स्वीकार करते हैं कि काव्य आदि का आनंद लेते समय रजोगुण एवं तमोगुण की निवृत्ति हो जाती है और सत्व गुण का उद्रेक होने पर लोकोत्तर आनंद की अनुभूति होती है। भट्टनायक की सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि साधारणीकरण का सिद्धांत है। अभिनव गुप्त का अभिव्यक्तिवाद। चौथे रस सूत्र के चौथे व्याख्याकार आचार्य अभिनव गुप्त है। उनके अनुसार न तो रस की उत्पत्ति होती है, न ही अनुमिति होती है, न ही भुक्ति होती है, बल्कि रस की तो अभिव्यक्ति होती है। इसलिए उनका मत अभिव्यक्तिवाद कहलाता है। अभिनव गुप्त के अनुसार रस व्यंजना का व्यापार है। जैसे मिट्टी में व्याप्त गंध जल के छींटे देने से व्यक्त व्यक्त हो जाती है, ठीक उसी प्रकार सहृदय सामाजिक के हृदय में वासना रूप में निरंतर विद्यमान स्थायी भाव विभाव आदि के द्वारा अभिव्यक्त हो जाते हैं। रस व्यंग्य है जो व्यंजना का व्यापार है। विभाव, अनुभाव और संचारी भाव व्यंजक है जो स्थायी भाव को अभिव्यक्त करते हैं। विभाव आदि सामान्य व्यवहार में लौकिक होते हैं, किंतु काव्य और नाटक आदि में वे अलौकिक हो जाते हैं। विभाव, विभावन व्यापार में स्थायी भाव को अंकुरित करता है, अनुभाव इसे अपने योग्य बना लेते हैं और संचारी भाव अनुरंजन व्यापार से इस स्थायी भाव को परिपुष्ट करते हैं। अभिनव गुप्त ने अभिनव गुप्त का रस सिद्धांत शैव मत के सिद्धांत पर आधारित है। जिस प्रकार ये जगत शिव की इच्छा शक्ति की अभिव्यक्ति है, उसी प्रकार प्रेक्षक के मन में वासना रूप से अवस्थित स्थायी भाव की निर्विघ्न अभिव्यक्ति रस। रस ब्रह्मानंद सहोदर है। रस का आस्वादन एक विलक्षण और लोकातीत अनुभव है। अभिनव गुप्त की व्याख्या में रस की सत्ता आत्मगत मानी गई है। रस सहृदय सामाजिक के हृदय में व्याप्त होता है। इस तरह विभिन्न आचार्यों ने रस के सूत्र की व्याख्या की है, जिसमें भट्ट लोल्लट का भट्ट लोल्लट का उत्पत्तिवाद, उसके बाद शंकुक का अनुमितिवाद, भट्ट नायक का भुक्तिवाद और अभिनव गुप्त का अभिव्यक्तिवाद प्रमुख है। धन्यवाद।